नमस्कार मित्रों, मैं मोनिका गौड़। मैं बहुत आभारी हूँ, हृदय से आभारी हूँ। आदरणीय अशोक जी सक्सेना, आपका स्नेह मुझे बहुत ऊर्जा देता है। पिछले सात आठ सालों से हम लोग जानते हैं, आपका कविता संग्रह मैंने पढ़ा और तब से, और उसके बाद मुझे टोंक आने का अवसर मिला। और वो अवसर मेरे जीवन में एक टर्निंग पॉइंट के रूप में भी आया। मेरा एक रिश्ता जुड़ा आप लोगों से, जन सरोकार मंच से। तो मैं आप सबको प्रणाम करती हूँ। आदरणीय देवेंद्र जी जोशी जो इस पूरी वर्चुअल कवायद के पीछे हैं, आपका भी बहुत आभार है। राजस्थानी कविताएँ मैं पढ़ूँगी। और राजस्थानी में मुझे लगता है कि मेरी अभिव्यक्ति कुछ चीज़ों, कुछ विषयों को लेकर कुछ लोगों को अखरने की हद तक कड़वी हो जाती है। तो मैं शुरू करती हूँ। पिछले दिनों एक एक दृश्य देखा था जब लॉकडाउन लगा था और मजदूर जो है सड़कों से, सड़क के मार्ग से पैदल पैदल घर लौट रहे थे। और उस समय एक बहुत दर्दनाक सीन था जो मेरी चेतना को अभी तक भी तकलीफ देता है, चेतना को चूटता है जिसको लेकर कि पटरियों पर मजदूर सोए हुए थे और ट्रेन उनके ऊपर से निकल गई और उसके बाद तो वो जो रोटियों की, जो खून आलूदा रोटियों की जो तस्वीर थी, उसका विचलन अभी भी मुझे बहुत तकलीफ देता है। और जितने भी संवेदनशील लोग हैं उन सबको वो ज़रूर उनकी चेतना के अंदर उनको ललकारता होगा, उनको उनको चूटिए भरता होगा, राजस्थानी में हम लोग कहते हैं, और सोचने पे विवश करता है कि क्या रोटियों का ये धर्म है कि वो खून आलूदा हो। तो उसी को लेकर कुछ मैंने रचा था। आ, मैं उम्मीद मैं बात हिंदी में करूँगी, कविताएं राजस्थानी में पढ़ूँगी ताकि मेरी कविताओं की रीच ज़्यादातर लोगों तक पहुँचे। तो ये समर्पित है, आ, मेरी तीन चार कविताएं रचनाएं हैं जो रोटियों को मद्देनज़र रख के मैंने लिखी है कि एक इतिहास रह्यो है अनाज सू रोटी बनण रो, एक इतिहास रह्यो है। हूँ कि मैं राजस्थानी की रचनाएं आज मेरी जो अलग तेवर और फ्लेवर की हैं वो आप लोगों के साथ साझा करूं। चाहती हूँ मैं ये समर्पित करना चाहती हूँ उन मजदूरों को जो लॉकडाउन में पैदल चलते हुए घर जाने की आस में थे और और ट्रेन की पटरियों पर कुचले गए और वहाँ पे जो रोटियों का जो दृश्य है, जो खून से सनी हुई रोटियां थी, खून आलूदा जो रोटियां थी, वो मेरी चेतना को अभी तक भी चीथती है। और आप जितने भी संवेदनशील लोग हैं उनके हृदय को वो कचोटती होंगी। तो उन्हीं को समर्पित है मेरी कुछ रचनाएं। मैं बात तो मेरी शुरू की तीन चार कविताएं हैं जो रोटियों को और उन मजदूरों को समर्पित है।
एक इतिहास रह्यो है अनाज सु रोटी बनन रो। एक इतिहास रह्यो है अनाज सु रोटी बनन रो, लागे चोखी करारी सिक्योड़ी खीरा में। एक इतिहास रह्यो है अनाज सु रोटी बनन रो, लागे चोखी करारी खीरा में सिक्योड़ी, के तवे माथे प्रेम सु न्यातणे सु फुलाई जावती। के तवे माथे प्रेम सु न्यातणे सु फुलाई जावती, गड़ा गच हो घी में या लुखी माथे होवे गुड़ मलाई शक्कर बूरो या चुरियोड़ी दाल साग में। सईका सु रोटियाँ नहीं बदलियो आपरो स्वभाव। सईका सु रोटियाँ नहीं बदलियो आपरो स्वभाव। दो बगतरी रोटी सारू होती रही है सगली आफल खेचड़। दो बगतरी रोटी सारू होती रही है सगली आफल खेचड़। पेट भरण सु लेर पेट पाटण ताई। पेट भरण सु लेर पेट पाटण ताई रोटियाँ बदलियो मानखे रो व्यवहार। भूख सु धायोड़ा ताई पण रोटी रही सारस्वत सांच। रोटियाँ बदलियो मानखे रो व्यवहार भूखे सु धायोड़ा ताई पण रोटी रही सारस्वत सांच। मिनख पणे री जाँच रोटी कदी नहीं बदलियो आपरो रंग रूप। रोटी कदी नहीं बदलियो आपरो रंग रूप सुहाई हरमेश सोनलिया रंग में। सुहाई हरमेश सोनलिया रंग में। रोटियाँ जकी बदलिया राज सिंहासन सु लेर राजधर्म। रोटियाँ जकी बदलिया राज सिंहासन सु लेर राजधर्म क्रांति करती चेतना जगावती नहीं बन सकी कोई पार्टी रो चुनाव चिन्ह। रोटियाँ जकी बदलिया राज सिंहासन सु लेर राजधर्म क्रांति करती चेतना जगावती नहीं बन सकी कोई पार्टी रो चुनाव चिन्ह। न छपी नोटा सिक्का माथे, न छपी नोटा सिक्का माथे, ना किणी घोषणा पत्र में या कोई धोल कागज़ में, श्वेत पत्र जिसको बोलते हैं। न छपी नोटा सिक्का माथे, ना किणी घोषणा पत्र में, ना कोई धोल कागज़ में। रोटियाँ बदल दिया ताज और निशान, रोटियाँ बदल दिया ताज और निशान, फिर भी किणी देश रे झंडे नहीं मांडी गई। रोटियाँ बदल दिया ताज और निशान, फिर भी किणी देश रे झंडे नहीं मांडी गई। भूख रो संविधान तो बण्यो पण रोटियाँ रो हक नहीं दिरीजो। भूख रो संविधान तो रचीजो पण रोटियाँ रो हक नहीं दिरीजो। अपरोगी लागी आज आई घणी ही लाज, जद देखी लोही वर्णी रोटी चिंथी जोड़ी आस आगे। जद देखी लोही वर्णी चिंथी जोड़ी आस आगे, ठोकरा रुलती आज फेरू हुई है लाल, आज फेरू हुई है लाल। अब काले रोटियाँ चीला सु उठ झंडे छपसी, चीला पटरियाँ। अब काले रोटियाँ चीला सु उठ झंडे छपसी, चिल्लाटी मारती रोटियाँ सूखे ले नहीं, बा कर लियो है रगत स्नान, बा कर लियो है रगत स्नान।
और इन्हीं पूठ भोमरी एक रचना मैं आप लोगों के साथ साझा करूं, क्योंकि मैं पहला भी कहो रोटियां और मजदूरा ने दिमाग में रख दो तीन विचार आया जी का साझा कर रही हूँ। रोटियां दो बगतरी हो, रोटियां दो बगतरी हो, थाने तो गोल कंवली फूली फूली होनो चाहिए। रोटियां थे तो दो बगतरी हो, थाने तो गोल नरम कंवली फूली फूली होनी चाहिए। अणगढ़ हाथारी हो सको कि मोटी थोड़ी की खुरदरी, अणगढ़ हाथारी हो सको कि मोटी थोड़ी की खुरदरी, पण स्वाद और सोरम तो सागी हुए, पण स्वाद और सोरम तो सागी हुए। चोपड़ी जो या लुखी चिगली जो, चोपड़ी जो या लुखी चिगली जो, थारो गुण धर्म तो भूख मेटणो ही है। चोपड़ी जो या लुखी चिगली जो, थारो गुण धर्म तो भूख मेटणो ही है। क्यों भूल आपरो अस्तित्व चाल पड़ी थे सड़का माथे, पछे क्यों भूल आपरो अस्तित्व चाल पड़ी थे सड़का माथे। पगा उभाणी क्यों होएगी लोही झार चेतना ने चूटण सारू, पगा उभाणी क्यों होगी लोही झार चेतना ने चूटण सारू। सुनो रोटियां सावधान रही जो, सुनो रोटियां सावधान रही जो, आज ताई लाशा रे पेटे सीखती रही हो, आज ताई लाशा रे पेटे सीखती रही हो, वोटा पेटे बंटती रही हो, पण थे बदल रही हो आपरी तासीर, तो थारी हत्या करनो सीख रही है कुर्सियां। क्योंकि थे बदल रही हो आपरी तासीर, तो थारी हत्या करनी सीख रही है कुर्सियां। थारो हाहाकार अणसुणियो कर सके सत्तारो मदमातो इंजन, थारो हाहाकार, थारो हाहाकार अणसुणियो कर सके सत्तारो मदमातो इंजन, पण थारी मौत नी रह वाला पड़ुतरहीन, पण थारी मौत नी रह वाला पड़ुतरहीन। कोई तो लिखसी चीला माथे खिंडोरी रोटियां री स्वप्न कथा, कोई तो लिखसी चीला माथे खिंडोरी रोटियां री स्वप्न कथा। सुनो रोटियां थे हो तो दो बगत री ही, सुनो रोटियां थे हो तो दो बगत री ही। और इन्हीं कड़ी री एक रचना और मैं आप साथ साझा करूं। मैं कद कहो कि रोटियां भूख मिटावे, मैं कद कहो कि रोटियां फकत भूत मिटा भूख मिटावे। मैं जानू, मैं जानू लोई झार रोटियां नारा लगावे, हाको करे दाकड़पण देवे। के मैं कद कहो रोटियां फकत भूख मिटावे, मैं जानू लोई झार रोटियां नारा लगावे, हाको करे दाकड़पण देवे। काई हुयो, काई हुयो जे सत्तारी गाड़ी धड़धड़ावती निसर जावे ऊपरा कर। काई हुयो जे सत्तारी गाड़ी धड़धड़ावती निकर निसर जावे ऊपरा कर। खिणेक दाब सके आवाज़ पण बंद नहीं कर सके। खिणेक दाब सके आवाज़ पण बंद नहीं कर सके। मैं कद कयो के चीला पर कुरलावती रोटियारी पड़ गूंज अणसुणी रह जावेला। पर मैं कद कयो के पटरियाँ पर रोटियारी पड़ गूंज कुरलावती पड़ गूंज अणसुणी रह जासी। अब काले ए रोटियाँ चाँद तारा बण आकाशा छा जासी। अब काले ए रोटियाँ ता, चाँद तारा बण आकाशा छा जासी। रोटियाँ सत्ता रो पेट नी पुरासी। ए रोटियाँ चाँद तारा बण आकाशा छा जासी। रोटियाँ सत्ता रो पेट नी पुरसी। ए छाती ठोक भीता सु भिड़ जासी। ए छाती ठोक भीता सु भिड़ जासी और कर देसी सुराख उम्मीद रो दूजे पासे। उगसी रोटियाँ रो भाण हर मुंडे हर भूख सारू। उगसी रोटियाँ रो भाण हर मुंडे हर भूख सारू। रोटियाँ मैं कद कयो, मैं कद कयो कि रोटियाँ फगत भूख मिटावे। मैं जानू कि रोटियाँ क्रांति लावे। आ, कुछ कविताएँ मेरे कविता संग्रह हथे अंधारे उधारी या रिसाणो चाँद से भी मैं आपके साथ साझा करूँगी। मैं रोटी तो नहीं है, लेकिन रोटियों से जुड़े हुए कुछ सवाल है, तो सावधान कर रही हूं मैं, अपनी तरफ़ से कहना चाहती हूँ, होशियार रह जो, होशियार रह जो सरकारा और सत्ता रूप बदल आवेला थाने लुभावण सारू। होशियार रह जो सरकार और सत्ता रूप बदल आवेला थाने लुभावण सारू। की अनुदाना रा टुकड़ा की चोपड़ियोड़ी योजनावा, की अनुदाना रा टुकड़ा की चोपड़ियोड़ी योजनावा, सो क्यों थारे ही रगत पसेवरो प्रतिदान होसी। की अनुदाना रा टुकड़ा की चोपड़ियोड़ी योजनावा, सो क्यों थारे ही रगत पसेवरो प्रतिदान होसी। जका थारी झोली में घालिया जावेला, जका थारी ही झोली में घाला जावेला, थारी आंख्या माथे चेपर धर्म जातरो हरियल चश्मो। थारी आंख्या माथे चेपर धर्म जाति रो हरियल चश्मो। लड़वासी थाने ही थारे सू, लड़वासी थाने ही थारे भाया सू मुर्गा ज्यूं, लड़वासी थाने ही थारे भाया सू मुर्गा ज्यूं। थे ना बन जाया भीड़ री भेड़ा, थे ना बन जाया भीड़ री भेड़ा। कितरो ही प्रेम दर्शावे ग्वालियो, अंत पंत मूंडणो एक ध्येय हुए उनरो। कितरो ही प्रेम दर्शावे ग्वालियो, अंत पंत मूंडणो ही एक ध्येय हुए। मारा साथी पग ठावा राख्या, मारा साथी पग ठावा राख्या, आ ढलाना माथे चेतन राखजो आखरारी आंच चेतना में। चेतन राखजो आखरारी आंच चेतना में, क्योंकि कुर्सिया ने रुचे फगत भेड़ा। क्योंकि कुर्सिया ने रुचे फगत भेड़ा भेड़ा सवाल को करे नी। भेड़ा सवाल को करे नी, भेड़ा एक सुर में बो बावती सलाम जावे। घाटड़िया नीचे घाल, लाठी रे भैंसू टोरी जावे, मन माफिक पगडांडी माथे। के भेड़ा सवाल को करे नी, भेड़ा एक सुर में बो बावती बो बावती सलाम मचावे। घाटड़िया नीचे घाल, लाठी रे भैंसू टोरी जावे, मन माफिक पगडांडी माथे। इणिज सारू इणिज सारू भेड़ा रे भाग में नी हुए राजमार्ग, बे रुंध लेवे सियालिया। फलक से चाँद ले आओ, मिलना मन थमेगा क्या? वगरना पेट से पूछो कि रोटी बिन चलेगा क्या? आज शारदा जी जी बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है कि सलाम बजावे, घाटड़िया नीचे घाल, लाठी रे भैंसू टोरी जावे, मन माफिक पगडांडी माथे एणी सारू भेड़ा रे भाग में नी हुए राजमार्ग, बेरुंद लेवे सियालिया। सावधान रहजो मत बनजो भीड़री भेड़ा, सावधान रहजो मत बनजो भीड़री भेड़ा, सावधान रहजो मत बनजो भीड़री भेड़ा। क्योंकि जो सिस्टम चल रहा है, चलता आ रहा है, उसमें हमेशा ये हुआ है कि हम सत्ता कोई सी भी हो, उसका चरित्र एक जैसा होता है। तो उनको वोटर चाहिए, उनको सवाल करने वाले लोग पसंद नहीं आते हैं। तो भेड़ें उनकी फेवरेट होती है, क्योंकि भेड़ें सवाल नहीं करती हैं, भेड़ें एक तरीके से टोरी जाती हैं। तो इसी को मद्देनज़र रख के मैंने अपनी बात कही थी। अपने कविता संग्रह से आपके साथ साझा कर रही हूँ। कुछ एक मित्रों ने वो सुनी हुई भी हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि मेरे मन को बहुत पसंद है मैं साझा कर रही हूँ। कुछ प्रश्न हैं, क्योंकि लेखक संवेदनशील है, कलम उसका हथियार है, तो चुप रहना तो जानता नहीं है। उसका काम है बोलना, चेतना जागृत करने के लिए किसी भी हद तक जाना। तो मन बेताल मेरी कविता का शीर्षक है। विक्रम बेताल की कहानी को आप ध्यान में रखेंगे तो मन बेताल चढ़ियो चेतना रे कांधे पूछे अनगढ़ तरंगी सवाल। मन बेताल चढ़ियो चेतना रे कांधे पूछे अनगढ़ा तरंगी सवाल। हे कलमरा विक्रम देवो पड़ूतर, हे कलमरा विक्रम देवो पड़ूतर, के एठन ठ्योड़ी हाड क्या खेता माई काई बोवे, एठन ठ्योड़ी हाड क्या खेता माई काई बोवे, आजा पायत लुगाई राजमार्गरी माटी क्यों ढोवे।
आज अपायत लुगाई राजमार्ग री माटी क्यों ढोवे? किलकारियाँ आंगणे री ठौड़ अकूरड़ी कुण पुगावे? किलकारियाँ आंगणे री ठौड़ अकूरड़ी कुण पुगावे? और शहर री सड़का माथे लोई कुण बहावे? शहर री सड़का माथे लोई कुण बहावे? और बूढ़ो बरगद क्यों उदास है? आ पीली आंखा में किणरी आस है? ओ बूढ़ो बरगद क्यों उदास है? आ पीली आंखा में किणरी आस है? कि आज़ादी री इमृत बरखा हवेलिया में क्यों बरसी? आज़ादी री इमृत बरखा हवेलिया में क्यों बरसी? अणविश्वासी राख संबंधा पर कुण मसली? मसली बोल विक्रम, बता विक्रम, के फौलाद सु जद बन सकती ही हड़री फाल तो दुनालियाँ कुण घड़ी? के बोल विक्रम, बता विक्रम, के फौलाद सु जद बन सकती ही हड़री फाल तो दुनालियाँ कुण घड़ी? और मान ने मान खेसु डरने री ज़रूरत क्यों पड़ी? के मान ने मान खेसु डरण री ज़रूरत क्यों पड़ी? के कारतूस रे खोड़ रा दागीना क्यों नहीं बनाओ? पीतल का कवर होता है कारतूस पे मेरा जो देखा हुआ है तो आर्टिफिशियल ज्वेलरी बन सकती है उसकी। तो मैं कवि का प्रश्न है, एक सोचने की बात है कि मानखे ने मानखे सु डरण री ज़रूरत क्यों पड़ी? कारतूस रे खोड़ रा दागीना क्यों नहीं बनाओ? और टैंक सु टाबरिया ने स्कूल क्यों नहीं पुगाओ? कुण पाले थाने सी मिटाता, कुण रोके थाने प्रेम निभाता? कि कुण पाले थाने सी मिटाता, कुण रोके थाने प्रेम निभाता? बोल विक्रम, बता विक्रम, की तो कर विक्रम, नी तो खिर जासी रिश्तारी मिठास, हो जासी मिनखा चारो किरच किरच। बोल विक्रम, बता विक्रम, मन बेताल चढ़ियो चेतना रे कांधे, पूछे अनगढ़ अतरंगी सवाल। मन बेताल चढ़ियो चेतना रे कांधे, पूछे अनगढ़ अतरंगी सवाल। आ, मेरा मन कुछ इसी मनोभावनाओं की कविताएँ मैं आपके साथ साझा करने का है। एक एक रचना और मैं आपके साथ आ, सवाल के रूप में है, कुछ बेबसी है कि हमने जो सपने देखे आज़ादी के वो पूरे हुए नहीं, किन के हुए हमें पता नहीं, लेकिन हाशिए पे खड़ा आदमी अभी भी तकलीफ में है और उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है। हम लोग जितने भी सत्ता के लोग हैं उनको इस्तेमाल करते हैं, उनको उपयोग में लेते हैं, लेकिन उनके लिए कोई बोलता नहीं है। तो मेरी आ, कुछ प्रश्न है, कुछ बेचैनियां हैं मन की, जो आज Jansarokarmanch के माध्यम से एक कविता और आ, मैं आप लोगों को सौंपती हूँ। मेरी पीड़ है एक संवेदनशील जागरूक नागरिक होने के नाते। कविता का शीर्षक है चेतना री चौघट मन भावण राग। के सोचूं के चितारूं मारी मनगत कविता रे खोलिए, के उगेरूं कोई गीत शब्दां रे तानपुरे, के उगेरूं कोई गीत शब्दां रे तानपुरे, पण किन विध प्रकाशूं मारो कालजो हरक लिखूं तो आख्यां सामी पसर जावे अणथाग अंधारो।
के हरक लिखूं तो आंख्या सामी पसर जावे अणथाग अंधारो। के शब्दारे तानपुरे किण विध प्रकाशू मारो कालजो हरक लिखूं तो आंख्या सामी पसर जावे अणथाग अंधारो। सपना ने बतलाऊं तो रोवे आत्मा। सपतान सपना ने बतलाऊं तो रोवे आत्मा। मंगसा पड़े आखर हियारे हबोड़ा आसरो विश्वास रचता पीड़ रचूं तो शब्द फोर लेवे पूठ। सपना ने बतलाऊं तो रोवे आत्मा पड़े आखर हियरे हबोड़ा आसरो विश्वास रचता पीड़ रचूं तो शब्द फोर लेवे पूठ। सिरलाटी मार सांपड़ते आए उबा होवे कालजियोड़े कालजेरा मरसिया। के सांपड़ते आए उबा होवे कलीजोड़े कालजेरा कालजियरा मरसिया। रंग जात रे संचय ढलिया रुजियोड़े बचियोड़े मिनख ने बिड़दाऊं तो छेवट किण धब। रुजियोड़े रुजियोड़े बचियोड़े मिनख ने बिड़दाऊं तो छेवट किण विद। उफणती छातियाँ में बस बसीसती रूह समाजू रीता और संस्कारों रो भारियो ऊँचा। आयठण हूती जूण खदबदे चेतना चौगट। आयठण हूती खदबदे चेतना री चौगट तद किन ढाले उगेरू राग के रचू कविता। तद किन ढाले उगेरू राग के रचू कविता। अंधारे री उधारी चुकाऊं तो मिनखपणो जद ताई नी पुगेला आस किरण उण पानी चू ते गुंभारिये ताई तद ताई नी रची जैला सांचरी आंच। तद ताई नी रची जैला सांचरी आंच नी उगेरी जला कोई मन भावण राग नी उगेरे जला कोई मन भावण राग कोई मन भावण राग। तो आ, आ, कविताएँ बहुत सारी है आ, थोड़ी तकलीफ भी देती हैं पर मुझे लगता है कि कविता का धर्म है सत्य कहना सच कहना क्योंकि कलमकार अगर सच नहीं कहेगा वो अगर सच नहीं बोलेगा तो फिर समाज से कोई उम्मीद करना फिर ज़्यादती होगा। तो एक एक छोटा सा छोटी सी रचना है भोला कबूतर। छोटा सा व्यंग है उम्मीद करती हूँ अच्छा भी लगेगा आपको। आज़ादी रे उत्सव में उड़ाया शांति रा कबूतर। आज़ादी रे उत्सव में उड़ाया शांति रा कबूतर एकता अखंडता और भाईचारे रे नाम। आज़ादी रे उत्सव में उड़ाया शांति रा कबूतर एकता अखंडता और भाईचारे रे नाम। सियाणा कबूतर उड़ गया दूर राजधानी री सीव सु अड़गा। सियाणा कबूतर उड़िया दूर राजधानी री सीव सु अड़गा। भोलिया रंध गया सत्या री रसोई में। भोलिया रंध गया सत्ता री रसोई में। जी भरे एकल स्वाद सारू भाईचारे रे नाम।
के भोलिया रंध गया सत्तारी रसोई में जीभ रहे कल स्वाद सारू। भाईचारे रे नाम आज़ादी रे उत्सव में उड़ा शांति रा कबूतर। आज़ादी रे उत्सव में उड़िया शांति रा कबूतर। एक रचना और है जो पूरी व्यंग्य की धार पे ही चल रही है। एक विचार भी छोड़ जाऊँ तो भी मुझे लगेगा कि मेरा लिखना सार्थक हुआ। चलिए एक एक <laughs> एक रचना सोशल मीडिया पे मैं हूँ, हालाँकि मुझे उसका बुराई नहीं करना चाहिए, लेकिन उसी पे एक रचना है। किस तरीके से सोशल मीडिया लोगों को बनाता है या मिटाता है। उससे पहले मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि इस कोरोना काल की बहुत सारी विपत्तियाँ रही, बहुत से लोगों को हमने खोया, बहुत तकलीफ देखी, लेकिन इन सब में जो एक अच्छी चीज़ निकल के आई कि हमने तकनीक का सार्थक इस्तेमाल करना सीखा। और वही वजह है कि मैं आप सब लोगों के साथ, मैं बीकानेर में बैठी हूँ, कोई उदयपुर से मेरे साथ है, कोई टोंक से मेरे साथ है, कोई गंगानगर से मेरे साथ है, पूरे देश से लोग यहाँ पे जुड़ रहे हैं। ये अवसर कोरोना की वजह से मिला कि हमने तकनीक को साधना सीख लिया। तो थैंक यू कह देना चाहिए क्या? चलिए एक एक कविता है, अगर किसी को बुरी लगे तो माफ़ी तो नहीं मांगूंगी मैं। सोशल मीडिया रा पीर, थोड़ा सा ध्यान दे के सुनिएगा तो मेरी बात पहुंचेगी, वरना शायद ऊपर से निकल जाएगी, क्योंकि थोड़ा इशारों में बात की है। सोशल मीडिया रा पीर थरपीज रहा है। सोशल मीडिया मिंदर रा मोटा नाव, मोटा पद, मोटा संपर्क, मोटा ही कद। के थरपीज रहा है सोशल मीडिया मिंदर रा मोटा नाव, मोटा पद, मोटा संपर्क, मोटा ही कद। हाजरिया हलावे घंटी झांझ, हाजरिया हलावे घंटी झांझ, बखावटे चढ़ावे पीरा देवारी वाल, लाइक्स रा ठोसा, लाइक लगाते हैं। कि हाजरिया हलावे घंटी झांझ, बखावटे चढ़ावे पीरा देवारी वाल, लाइक्स रा ठोसा, कमेंटारा माली पाना, बजावे थोथा गाल करे आरती। कमेंटारा माली पाना, बजावे थोथा गाल करे आरती। कुड़ी झालरा झणकारता, कुड़ी झालरा झणकारता, पीरा रो सगल फ़ोटो, पीरा रो सगल फ़ोटो, महफिला में ऊंगता देवारी फ़ोटो, सोशल मीडिया अपलोड करता कैमरामैन चित चढ़िया। के सोशल मीडिया अपलोड करता कैमरामैन चित चढ़िया कलाकार, पा जावे प्रमाण पत्र सुधी साहित्यकार रो, पा जावे प्रमाण पत्र सुधी साहित्यकार रो, मांडता आपरा थान उगेरे नितनेम सु पीरारी चरण चंपीरी राग चापलूसी।
के मांडता आपरा थान उगेरे नित नेम सू। पीरारी पीरारी चरण चंपीरी राग चापलूसी सम्माना सत्कारा रे भारी टसके कलम। सम्माना सत्कारा रे भारी टसके कलम। करण नी देवे उनने सांचरी चूबी। करण नी देवे उनने सांचरी चूबी चू चू करता चुस्सा चूस रहा पीरारो कथित जमीर। चू चू करता चुस्सा चूस रहा है पीरारो कथित जमीर। देवारी पोस्ट नुए पर्चे जू। पर्चा देना आप सब जानते हैं कि जो स्थानीय देवता होते हैं, लोक देवता होते हैं, उनकी कृपा से कोई चमत्कार होता है तो हम उसको पर्चा देना कहते हैं। के चूस रहा पीरा रो कथित जमीर देवारी पोस्ट नुए पर्चे जू हलकारा हाजरिया ठोका इस्माइलड़ी भचीड़ उपाड़ ताड़िया। हाज हालरिया हाजरिया हलकारा ठोके इस्माइली री भचीड़ उपाड़ ताड़िया। मन मन मोदिस्ता पीरारी हासी गज़ल पीरारी खासी नजम। अपान वायु भी गीत पीरारी हासी गज़ल पीरारी खासी नजम। अपान वायु भी गीत रचे देव खांसता छींकता भी कालजयी साहित्य। रचे देव खांसता छींकता भी कालजयी साहित्य। लोकधर्मी क्रांति चेता शब्द लोकधर्मी क्रांति चेता शब्द चुटकिया में बनावे हाजरिया रो भविष्य। कदई घाल देवे एक आध टुकड़ो इनाम इकराम रो। <laughs> कदई घाल देवे एक आध टुकड़ो। नमस्कार कैलाश जी, मेरा सौभाग्य कि आप अपना वक्त निकाल कर मुझे सुनने के लिए आए हैं। के रच देवे खांसता छींकता भी कालजयी साहित्य लोकधर्मी क्रांति चेता शब्द चुटकिया में बनावे हाजर यारो भविष्य। कदई घाल देवे एक आध टुकड़ो इनाम इकराम रो। लार लपकाया मुंडे माए टुकड़े लपक लेवे पीरारी वाणी सु अवसर पगोथिया। के लार लपकाया मुंडे माए टुकड़े लपक लेवे पीरारी वाणी सु अवसर रा पगोथिया। राफा तिड़काया भीड़ भेड़े फ़ोटो में आवण सारू। राफा तिड़काया भीड़ भेड़े फ़ोटो में आवण सारू। पण जाणो हो पण जाणो हो <laughs> पण जाणो हो सार्वजनिक वाल माथे चिपेड़ा विज्ञापन। कविता बहुत खारी है यहाँ पे, मुझे भी लगता है। पण जाणो हो सार्वजनिक वॉल माथे चिपे विज्ञापन मर्दाना ताकत बढ़ावण सु लेर गर्भ निरोधक गोली ताई भीता थूके पूछे सेडो सड़क चालतो करे गीली गिंडकड़ा। मर्दाना ताकत बढ़ावण सु लेर गर्भ निरोधक गोली ताई भीता थूके पूछे सेडो सड़क चालतो करे गीली गिंडकड़ो। पण पीरारी वॉल पावन पवित्र है हाजरिया चमकावे उन्हें जीभा पाण, क्योंकि वह है सोशल मीडिया रा पीर, क्योंकि वह है सोशल मीडिया रा पीर, क्योंकि वह है सोशल मीडिया रा पीर।
मुझे लगता है कि समय तो आधा घंटा ही था। देवेंद्र जी, अगर आप अनुमति दें तो मैं संपन्न करूं, नहीं तो मैं कविता सुनाती रहूंगी, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छे लोग मेरे सामने आज हैं और अलग तरीके की कविताएं मैं सुना रही हूँ। एक छोटी सी कविता है, रीसाणु चांद। टेबल माथे बैठ्यो चांद छेड़ तो कलम पूछ बैठ्यो। टेबल माथे बैठ्यो चांद छेड़ तो कलम पूछ बैठ्यो, कद लिखस्यो थे म्हारा गीत, कद लिखस्यो थे म्हारा गीत, चांदनी रो संगीत मौन रा छंद पेमलिया बंद। के कद लिखस्यो थे म्हारा गीत, चांदनी रो संगीत मौन रा छंद पेमलिया बंद। हम्म, म्हारी कविता में आवण सारू आ, जी शुक्रिया। पर म्हारी कविता में आवण सारू थाने बलणो पड़सी, तपणो सुलगणो पड़सी। काई थे हु सकोला लाल, काई थे हुई सकोला लाल, सुलझाए सकोला भूख रा सवाल। म्हारी कलम फगत साचरो रुमान रचे है, म्हारी कलम फगत साचरो रुमान रचे है, और इन्हीं सारू लोघा रे चुबे है। तद सू रूसेड़ो चांद पसरियो पड़ियो है टेबल पर कलम रे पसवाड़े। तद सू रूसेड़ो चांद पसरियो पड़ियो है टेबल पर कलम रे पसवाड़े, कलम रे पसवाड़े। एक जी अनुमति मुझे मिली है कुछ कविताएं और पढ़ने की, तो ज़रूर मैं पढ़ना चाहूँगी कुछ अलग मिजाज की, जिसको हम लोग आजकल स्त्री विमर्श कहते हैं। हालांकि मैं विमर्श के पक्ष में हूँ नहीं, क्योंकि एक लेखक को विमर्श के दायरे में बांध देना मतलब उसकी कल्पना को, उसकी ऊर्मा को, उसकी ऊर्जा को छोटा कर देना होता है। तो और जब मेरा ये मानना है व्यक्तिगत रूप से कि जब कोई लेखक लिखता है तो किसी विमर्श में बंध के नहीं लिखता है, आ, वो अपने मन से लिखता है। समाज में आसपास में जो भी चीज़ उसको कचोटती है, जो सवाल उसके दिमाग में आते हैं, वो उसको लेकर लिखता है। एक विमर्श में बंध के नहीं लिख सकते, और जो लोग लिखते हैं मैं उनको सलाम करती हूँ, मेरे बस का नहीं है। चलिए एक आ, का कविता और मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। थोड़ी सी आ, आ, मैं शुरू से ही कहा कि थोड़ी अलग किस्म की कविताएं आज मैं पढ़ रही हूँ। तो एक कविता का शीर्षक है विरोधाभास। हम अखबारों में जो कुछ देख रहे हैं आजकल, जो दुष्कर्म की खबरें हैं, उन खबरों के पीछे बहुत बारीक बारीक से परिवर्तन भी समाज के हमको दिखाई दे रहे हैं। और शायद हम उनसे मुंह छुपाना चाहते हैं, हम उनका सामना नहीं करना चाहते, लेकिन वो सवाल हैं। स्त्रियों के हक के कानून कभी-कभी हथियार के रूप में भी इस्तेमाल हो रहे हैं। उसी को लेके रचना है राजस्थानी में विरोधाभास। तो अगर उसको ध्यान रखेंगे तो फिर आ, मेरी बात आ, कहना सार्थक होगा।
इज़्ज़त, आबरू, ताज, शान, मान, मोटा मोटा शब्द। इज़्ज़त, आबरू, ताज, मान, शान, मोटा मोटा शब्द बदल लेवे आप रे धर्म री धार, मिनख लुगाई रे सांचे में ढलता। मिनख लुगाई रे सांचे में ढलता, मर्द सारू भगत स्टेटमेंट। मर्द सारू भगत स्टेटमेंट, भगत बाय रे साथे धुंधली जावे, आपे बिगाड़ोड़ा अर्थ। तो इज़्ज़त आबरू ताज मान शान मोटा मोटा शब्द बदल लेवे आप रे धर्म री धार, मिनख हर लुगाई रे सांचे में ढलता, मर्द सारू फकत स्टेटमेंट, भगत बाय रे साथे धुंधली जावे, आपे बिगाड़ोड़ा अर्थ। उभे छाती ताण गवाया पछे भी मान, लुगाई रे खांचे में भरे बटका। लुगाई रे खांचे में भरे बटका, आखी उम्र बड़े संताप ढोवे पाप, अणकरिया गुनारो मन माथे डामरा चटीड़ा। मन माथे डामड़ा चटीड़ा, आत्मारी बेड़िया बन डसता रहे सारी उम्र इज़्ज़त रा नाग। आत्मारी बेड़िया बन डसता रहे सारी उम्र इज़्ज़त रा नाग। सदियाँ सू सदियाँ सू दोनों दोनों टांगिया बिचाले सांभ्या आबरू रा प्रमाण पत्र सत्यापित करवावना पड़े हर बार अगन सिनान सू। दोनों टांगिया बिचाले सांभ्या आबरू रा प्रमाण पत्र सत्यापित करवावना पड़े हर बार अगन सिनान सू। मांगे पवित्रता रा प्रमाण मौका परस्त सपड़ोटिया। पहला आपको मंटो याद आएँगे कि पहला विधर्मी दुश्मी मनाता जीत रो जसन, पहला विधर्मी दुश्मी मनाता जीत रो जसन, उतार आबरूरी सलवार। अब करण ढूक्या घर्रा भी लाज रो व्यापार, अब करण ढूक्या घर्रा भी लाज रो व्यापार। स्त्री री दैहिक इज़्ज़त बन गई निजू बदलो, स्त्री री दैहिक इज़्ज़त बन गई निजू बदलो, रिपिया कमावण रो व्यापार। सुड़ी टंग्योड़ी लाज खिण खिण मरे लाजा, उघड़े चौराहे माथे रोज खोलता ही अखबार। इज़्ज़त आबरू रहेगी बड़ सनसनी रो व्यापार। मान शान खाई गयो खबरा रो बाज़ार, मान शान खाई गयो खबरा रो बाज़ार, मान शान खाई गयो खबरा रो बाज़ार। आ, कुछ प्रश्न आ, इस किताब में मैंने आ, वो लोगों से भी किए थे। एक अहल्या की पीड़ है, द्रौपदी के प्रश्न हैं, गांधारी के। तो मैं द्रौपदी के मिस कुछ कहना चाहती हूँ। द्रौपदी की तरफ़ से मैं कुछ आ, सवाल है मेरे। अब तो मान रे मारा मान, मैं तो फगत निमित्त बनी थारे मायावी धर्म जुद्धरी, मैं तो फगत निमित्त बनी थारे मायावी धर्म जुद्धरी, थाने चाहिए अड़ेखण मन चितीकरण के रिग दोलन सारू, तो इन लुगाई जात सू सरल सुभट ने सोरो काई मिलतो, तो इन लुगाई जात सु सरल सुभट ने सोरो काई मिलतो। हर बार मारी कोमल निर्मल मुलक बणी शिकार। हर बार मारी कोमल निर्मल मुलक बणी शिकार। था राज रे चालू चालाक गिरजणारी। था राज रे चालू चालाक गिरजणारी। मान क्यों नहीं लेवो थे कि जहर था माए भी पीढ़ियाँ सु पड़ रहे हो। द्रौपदी पांडवों से भी कह रही है कि मान क्यों नहीं लेवो थे कि जहर था माए भी पीढ़ियाँ सु पड़ रहे हो। अंतसरी काड़क और मान रे जग दिखाऊ खोड़ियरी अडवार। कि अंतसरी काड़क और मान रे जग दिखाऊ खोड़ियरी अडवार। पांडव थे भी बिताई जहरीला हो, दोषी थे ही कौरवां सु कमती नहीं। पांडव थे भी बिताई जहरीला हो, को दोषी कौरवां सु कमती नहीं। मैं द्रौपदी मांगू म्यानो के क्यों, मैं द्रौपदी मांगू म्यानो के क्यों मारी रूप श्रृंगार मन री आजादी। नमस्कार सतीश। के क्यों रूप श्रृंगार मन री आजादी और चीत री चितार मारी डरपावे थाने इन भात अणथक के मारे होवण रे ओलावे क्यों थरप देवो धणियाप थारो मालिक रूप। मारे होवणे रे ओलावे क्यों थरप देवो धणियाप थारो मालिक रूप। राज और मूछारी लड़ाई रा ठीकरा क्यों फोड़ता रहा हो हर बार मारे सिर। राज और मूछारी लड़ाई रा ठीकरा क्यों फोड़ता रहा हो हर बार मारे सिर। महाभारत सु आज ताई घर गली के आंगणे थारी मर्दानगी साबित करण सारू कद लग द्रौपदियां इयां ही हारती रहसी। कि कद लग द्रौपदियां इयां ही हारती रहसी और बिसरावती रहसी खुदरो होवणो। अब तो मान रे मारा मान, इक्कीसवीं सदी है कि अब तो मान रे मारा मान धार ले पाछली, नी तो नकार दियो जावेलो थारो होवणो आती आई किणी द्रौपदी कानी सु। नी तो नकार दियो जावेलो थारो होवणो आती आई किणी द्रौपदी कानी सु, आती आई किणी द्रौपदी कानी सु। आ, खुल गई एक रचना आ, मैं आप सबके साथ साझा कर रही हूँ और खुशी की बात भी है। पिछले दिनों सत्याग्रह सितंबर में 11 सितंबर में सत्याग्रह दिवस मनाया गया था, तो जवाहर कला केंद्र की तरफ से सत्याग्रह पे कुछ कविताओं का कविताओं की प्रतियोगिता ओपन माइक की हुई थी। तो 600 लोगों में से 11 लोगों की कविताएं चुनी गई थी, तो उसमें मेरी भी थी। तो वही कविता मैं आपके साथ साझा कर रही हूँ। फिर से व्यंग है, वही तेवर चल रहा है।
चालो महात्मा दिल्ली पधारो। चालो महात्मा दिल्ली पधारो, बिराजो संसद में, ए लाल कालीन, ए मोटी गाड़ियाँ आप रे नाम है। चालो महात्मा दिल्ली पधारो, बिराजो संसद में, ए लाल कालीन, ए मोटी गाड़ियाँ आप रे नामे। थे नाव और दालिदर तार दिया मारा। थे नाव और दालिदर तार दिया मारा, करयो सत्याग्रह, दिराई आज़ादी। मैं करा थारो सम्मान। मैं घमंड देखिए, <laughs> मैं करा थारो सम्मान। छाप्या थाने नोटा माथे, हर परियोजना योजना थारे ही नाम। जी दीदी कद लग द्रौपदियाँ हारती रहसी। कि मैं थे थे नाम और दलिद्र तार दिया मारा करयो सत्याग्रह दिरावी आज़ादी, मैं करा थारो सम्मान, छापा थाने नोटा माथे, हर योजना परियोजना थारे ही नाम। मान्या देश री ओळ खान पिछाण, पधारो हुकुम दिल्ली पधारो। बोलिया की धोड़ पोसिया, बोलिया की धोड़ पोसिया, गाँव रे पीपल गटे टींगरासू घिरियोड़ा गांधी सू। बोलिया की धोड़ पोसिया, गाँव रे पीपल गटे टींगरासू घिरियोड़े गांधी सू, गांधी दियो पड़ूतर निमदे सुर। मैं कचायो के थे छापो मारो नाम। गांधी दियो पड़ूतर निमदे सुर, मैं कद चायो के थे छापो मारो नाम। फोटुआ कलदारा योजनावा माथे के थे छापो मारो नाम, योजनावा फोटुआ कलदारा कलदारा माथे। कद चायो के मिटे दालिदर मुट्ठी खंड मिनखारो। मैं कद चायो के मिटे दालिदर मुट्ठी खंड मिनखारो। नी चाल सकूँ मैं थारे साथे, नी चाल सकूँ मैं थारे साथे। आज़ादी अजय अधूरी है, हाल नी पूगी रोशनी छेकड़ ले मिनख ताई। आज़ादी अजय अधूरी है, हाल नी पूगी रोशनी छेकड़ ले मिनख ताई। हाल कसमसी जे आत्मावा जात धर्म और संप्रदाय रे खोलिए। हाल कसमसी जे आत्मावा जात धर्म और संप्रदाय रे खोलिए। मैं रहसूं इन मिट्टी रे साथे, मैं रहसूं इन मिट्टी रे साथे, जद ताई नी करोला तिलक इणरो संसद में। मैं रहसूं, मैं रहसूं इन माटी रे साथे, जद ताई नी करोला तिलक इणरो संसद में। बक्सो मने, बक्सो मने नी चाहूं किनी नाडे देवता थरपीजणो। बक्सो मने नी चाहूं, नी चाहूं देवता थरपीजणो। मारे कया शब्दा ने राजनीति चौसर पर गोटियाँ जू खेलण सू संदर्भ विहुणा अर्था सू। मारे कया शब्दा ने राजनीति री चौसर पर गोटियाँ जू खेलण सू संदर्भ विहुणा अर्था सू। बांटणो मिनख ने ऊंच नीच रे संचय, मैं तो हरि रो जन हूँ।
मैं तो हरि रो जन हूँ रहणो चाहूँ फगत हरिजन। जाओ, पहला थे सीख रहो शब्दा ने जीवन में उतारनो। जाओ थे पहला सीख रहो शब्दा ने जीवन में उतारनो। सत्य सत्य रे आग्रह रे मरम ने, हरि रे जनरी आत्मा ने और अनशन रे बल ने। अलोप होएगी छिया, अलोप होएगी छिया, उड़ती धूड़ सू बण्या सवाल अणगिणत। टूट गई मारी नींद, जागता रहा बापू रे सत्याग्रह रा सवाल। बूझता बूझता चूंटिया भरता म्याना, जागता रहा बापू रे सत्याग्रह रा सवाल। बूझता रहा चूंटिया भरता म्याना। हारी नहीं है स्त्री हूँ इसमें आप पुराने काल से लेके और नैना साहनी के केस तक आप याद रखेंगे तो मेरी बात आप तक पहुंचेगी। फेरू किरच किरच हो रही है सीतारी उम्मीद, फेरू ठोकरा रुड़े अहल्या रो सत। फेरू किरच किरच हो रही है सीतारी उम्मीद, फेरू ठोकरा रुड़े अहल्या रो सत। स्वार्थ रे सुग्रीव री हार रो मोल चुकावे तारा, दो दो बार माडाणी कब्जाई जार। स्वार्थ रे सुग्रीव रो सुग्रीव री हार रो मोल चुकावे तारा, दो दो बार माडाणी कब्जाई जार। रावण रे दंभ रो रंडापो उखणन ने मजबूर मंदोदरी। के रावण रे दंभ रो रंडापो उखण ने मजबूर मंदोदरी, रिश्ता और फरज री गता गम में भोगे साव अबोट एकला पोर मिला। रिश्ता और फरज री गता गम में भोगे साव अबोट एकला पोर मिला। फेरू दांव पर फेरू दाव पर गृहस्थी रे जुए में द्रौपदी, राज रो ताज माथे मेल छिटकाई जो राधा रो प्रेम। राज रो ताज माथे मेल छिटकाई जो राधा रो प्रेम। भाज जावे निजू हित रे भी सिद्धार्थ, जीवन रण में सूती एतबारी यशोधरा ने तज। के एतबारी यशोधरा ने तज, फेरू पी रही है ढोंगी मरजाद रो जहर कृष्णा कुमारी। हेलो प्रिया, कृष्णा कुमारी की कहानी आप सब खोज के पढ़िएगा, बड़ी दारुण कहानी है कि जब एक पिता अपनी पुत्री को जहर पिला देता है अपने सम्मान की रक्षा के लिए। के फेरू पी रही है ढोंगी मरजाद रो जहर कृष्णा कुमारी, हूती रही है अलोप विद्रोह री मीरा सत्ता रे सांवरिये कारणे। हूती रही है अलोप विद्रोह री मीरा सत्ता रे सांवरिये कारणे। अबार भी बाली जावे बोड़कड़ी रूप कंवर, फरेबी मान शान री अफीम चटार। अबार भी बाली जावे भोड़कड़ी रूप कंवर, फरेबी मान शान री अफीम चटार। सही का पछे ही नी बदली भागरी रेख, सही का पछे भी नी बदली भागरी रेख। जका में मांड्या विधना बार बार प्रेम त्याग मर्याद भावना सम्मान और सत्ता रे छड़गारे तंदूर में नैना साहनी ताई भुंजी जणो।
कि नी बदली भागरी रेख जका में मांड्या विधना, बार बार प्रेम, त्याग, मर्याद, भावना, सम्मान और सत्ता रे छड़गारे तंदूर में नैना सहानी दाई भूंजी जणो। पण हर बार हारती स्त्री बावड़े आपरी ही भस्म सू। पण हर बार, पण हर बार हारती स्त्री बावड़े आपरी ही भस्म सू। फिनिक्स पाखी री गत, फिनिक्स पाखी री गत, क्योंकि हारी नी है जुगा जुगा सु स्त्री री हूस, क्योंकि हारी नी है जुगा जुगा सु स्त्री री हूस, क्योंकि हारी नी है जुगा जुगा सु स्त्री री हूस। एक आ, आ, रचना है, थोड़ी सी छंद में आप आ, कह सकते हैं, हालांकि गज़ल की तो नहीं हूँ मैं, पर छोटी सी है कि मिनख ने झूठो अभिमान मार देसी, मिनख ने झूठो अभिमान मार देसी और खुदा होवणे रो गुमान मार देसी। मिनख ने झूठो अभिमान मार देसी, खुदा होवणे रो गुमान मार देसी, और अड़गो रही जे माली पाना सु तू, अड़गो रही जे माली पाना सु तू, लेखक ने थोथा सम्मान मार देसी। और रिश्तो जमी सु सोच समझ ने तोड़ जे, रिश्तो जमी सु सोच समझ ने तोड़ जे, बेमूड़ा ने आसमान मार देसी। और चादर बराबर जे पग नी राखोला, चादर बराबर जे पग नी राखोला, सोडियां रा एहसान मार देसी। और पाखरी हूस तोल ने उड़ जे चिड़कल, पाखरी हूस तोड़ने उड़ तोल ने उड़ जे चिड़कल, नी तो सुपना ने थकान मार देसी। और आखिरी दो पंक्तियां के नी तो सुपना ने थकान मार देसी, और भर भर मुट्ठी खार छिड़क सी पछे घाव पर। ये हमारा चरित्र है आज का कि भर भर मुट्ठी खार छिड़क सी पछे घाव पर, एकर तो थाने मीठी जबान मार देसी, मिनख ने झूठो अभिमान मार देसी, खुदा होवणे रो गुमान मार देसी, मिनख ने झूठो अभिमान मार देसी। और चलते चलते इसी तेवर की जी एक छोटी सी रचना और है, हालांकि काफ़ी लंबी है, फिर भी कुछ बंद मैं सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि जहाँ से मैंने शुरू किया था मैं वहीं पे अपने इस कार्यक्रम को संपन्न करना चाहती हूँ कि आज़ादी तो आई बाप जी, लूठोड़ा लपकाई बाप जी, आज़ादी तो आई बाप जी, लूठोड़ा लपकाई बाप जी, जनता खातर लॉलीपॉप मिलणिया पाती मड़ाई बाप जी, कि जनता खातर लॉलीपॉप मिलणिया पाती मड़ाई बाप जी, टैक्स टैक्स में कट जावे है गाड़ी पसेव कमाई बाप जी, पसेव यानी पसीना, कि टैक्स टैक्स में कट जावे है गाड़ी पसेव कमाई बाप जी। और दाख बिदामा सुपना ही कोनी, दाख बिदामा सुपना ही कोनी, कोरी कसमा खाई बाप जी। और आवे जो कोई गाभा खोसे, आवे जे कोई गाबा खोसे गण गरीब लुगाई बाप जी, जन गण मन वाला गण जो है कि आवे जे कोई गाबा खोसे गण गरीब लुगाई बाप जी, और बैठ गिरे जड़ा संसद माई चोखी करे हथाई बाप जी। कि बैठ गिरे जड़ा संसद माई चोखी करे हथाई बाप जी, और पाँच वर्षा में एकर आवे धोला धप जमाई बाप जी। पाँच वर्षा में एकर आवे धोला धप जमाई बाप जी, और जेबा काट नेगपण लेवे चोखी करे ठगाई बाप जी, और ढील ढील में लंबी उड़वा गए सद्दे पतंग कटवाई बाप जी, और खांच जीभ बे गलो टूपियो, खांच जीभ बे गलो टूपियो जके आवाज़ उठाई बाप जी। और ये लाइनें मुझे बहुत पसंद है, आपको भी, आप तक भी पहुंचेगी। हरिशंकर जी परसाई का एक आलेख था, व्यंग था, हमने पढ़ा था स्कूल में, जीप पर सवारी लिया, तो उसको ध्यान में रखिएगा कि खांच जीप बे गलो टूप दे जके आवाज़ उठाई बाप जी, और इलियाँ धान धणी बन बैठी थे मैं चिड़िया उड़ाई बाप जी। कि इलियाँ धान धणी बन बैठी थे मैं चिड़िया उड़ाई बाप जी, और मारो खुसड़ो मारो ही भोडो मारे ही ठरकाई बाप जी, और राम निसर गयो गोडा ताई सस्ते में सलटाई बाप जी, और राज दरबारी रणमल खेले, राग राज दरबारी रणमल खेले नूरा कुश्ती लड़ाई बाप जी, आज़ादी तो आई बाप जी, लूठोड़ा लपगाई बाप जी, जनता खातर लॉलीपॉप मिलड़िया पाती मड़ाई बाप जी। आप सबने इतने स्नेह के साथ मुझे सुना, अपना अमूल्य समय मुझे दिया, आपने कमेंट्स मुझे दिए अपनी आ, मुझे लगता है कि आप जब किसी को कुछ देते हैं तो उसका प्रतिदान दिया जा सकता है, लेकिन जो समय आप किसी को देते हैं वो अमूल्य होता है, वो उसके बदले कोई किसी को कुछ नहीं दे सकता। तो मैं हृदय से आभारी हूँ आप सबका। इसको देखिएगा, शेयर कीजिएगा, और आप चाहें तो मुझे व्यक्तिगत रूप से भी कमेंट कर सकते हैं कि मेरी कविताएँ कैसी थी, क्या सुधारूं क्या नहीं सुधारूं, वो भी आप मुझे कह सकते हैं। आप सुधी श्रोता हैं। जय हिंद।